आज हम जान लेते हैं व्याजस्तुति अलंकार एवं ब्याजनिंदा अलंकार क्या होता है। तो चलिए अब हम जान लेते हैं व्याजस्तुति अलंकार क्या है। जब कथन में देखने और सुनने पर निंदा सी जान पड़े किंतु वास्तव में प्रशंसा हो, वहाँ व्याजस्तुति अलंकार होता है। तो चलिए अब हम उदाहरण देख लेते हैं। गंगा क्यों टेढ़ी चलती हो, दुष्टों को शिव कर देती हो। तो यहाँ पर पहले तो गंगा की निंदा से की जा रही है कि गंगा क्यों टेढ़ी चलती हो, तो यहाँ पर निंदा सी जान पड़ती है और बाद में यहाँ पर दुष्टों को शिव कर देती हो, अर्थात जो पापियों के दुष्टों के पाप होते हैं उनको दूर कर देती है। तो यहाँ पर वास्तव में प्रशंसा है, तब यहाँ पर व्याजस्तुति अलंकार होगा। तो चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं और अब हम जान लेते हैं ब्याजनिंदा अलंकार क्या होता है। जब कथन में देखने और सुनने पर स्तुति का आभास हो किंतु वास्तव में निंदा हो, वहाँ ब्याजनिंदा अलंकार होता है। जैसे उदाहरण हो जाएगा, सेमर तू बड़ भाग है कहाँ सराहियो जाए, पंछी करई फल आस ते ही निफदिन से भी आए। अर्थात यहाँ पर सेमर एक बड़ा पेड़ होता है और उसकी सराहना क्यों की जाएगी जब वह फल ही नहीं देता है पक्षियों के लिए और पक्षी आशा में बैठे रहते हैं। तो पहले तो यहाँ पर सेमर तू बड़ भाग है प्रशंसा की जा रही है और बाद में यहाँ पर सेमर की निंदा की जा रही है, तब हम कह सकते हैं कि यहाँ पर ब्याजनिंदा अलंकार होगा। Thank you.